इंदौर महापौर द्वारा कुछ दिन पहले एक लाख पौधे लगाने का संकल्प लिया गया था, मगर इसके कुछ दिन बाद ही इंदौर नगर निगम ने कई दर्जन पेड़ों को काट दिया है। मामले में भाजपा नेता और पूर्व पार्षद मनोज मिश्रा ने विरोध जताते हुए आंदोलन की चेतावनी दी है।
Nagar Nigam ने विधिवत अनुमति लेके वृक्ष काटे हैं और वो प्रशासनिक प्रक्रिया के तहत काटे हैं।
किन कारणों के चलते सर पेड़ काटे गए? क्या सरकारी अभी तक ये सरकारी भूमि थी, क्या किसी को बेच दी गई है, क्या है पूरा मामला?
सरकारी भूमि रही है और इसको मध्य प्रदेश शासन के द्वारा निर्वर्तन किया है, इसके अनुक्रम में
तो सर निवर्तन किसको कर दिया और जो पेड़ काटने की अनुमति है, यदि किसी शिकायत करता है, यदि कोई पेड़ काटने के लिए पूरी प्रोसेस रहती है, लेकिन उसके वहाँ पेड़ नहीं कटते, लेकिन यहाँ पूरा हमला लगा।
अनुमति Nagar Nigam से प्राप्त की है Nagar Nigam के कर्मचारी द्वारा और वही इसको काट रहे हैं।
मैं आपसे निवेदन करना चाहूँगा कि यहाँ पे करीब करीब साठ से सत्तर झाड़ बड़े बड़े सौ सौ साल पुराने झाड़ थे, जिसमें चंदन के, बेलपत्र के, नीम के, पीपल के, जो हमें ऑक्सीजन प्रदान करते हैं, ऐसे इन्हें झाड़ों को यहाँ पे बलि चढ़ा दिया गया है। किसी बाहुबली के कहने में, यहाँ के कोई बाहुबली ने ज़मीन अलाट करा ली है, उसके कहने में ये पूरे झाड़ यहाँ पे काटे जा रहे हैं। और आश्चर्य की बात यह है कि यहाँ पर एस डी एम साहब, तहसीलदार साहब और पूरा Nagar Nigam का अमला खड़ा होकर ये झाड़ कटा रहा है। मेरी समझ में नहीं आता कि इन्हें किसी ने यदि ज़मीन अलाट करा ली तो वो उसकी प्राइवेट हो गई है, वो उसका जो भी करे, लेकिन Nagar Nigam और एस डी एम साहब को इतनी क्या है ना है तो वह मची कि सुबह सात बजे से आके आज ये झाड़ यहाँ पे इतने झाड़ों की यहाँ बलि दे, दे दी है, जबकि पूरा प्रदेश आज हरियाली की तरफ बढ़ रहा है। पूरा हमारा हम जगह जगह वृक्षारोपण कर रहे हैं और आज ये बारिश के मौसम में, ऐसे मौसम में इतने बड़े बड़े झाड़ों की इन्होंने बलि दे दी, इसका क्या कारण है?
खुद मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान लगातार वृक्षों को लेकर क्या विरोध प्रदर्शन,
आदरणीय हमारे आदरणीय मुख्यमंत्री जी भी रोज़ एक वृक्ष लगाते हैं, वो वृक्ष बचाने के लिए हर संभव प्रयास करते हैं। अभी आप ही ने देखा होगा कि एक रोड के लिए उन्होंने, एक वृक्ष के लिए उन्होंने रोड टर्न करा दी, मतलब रोड घुमवा दी उन्होंने कि रोड इधर ये वृक्ष बच जाए, रोड घूम के जाए।
तो क्या अधिकारियों की शिकायत की जाएगी मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी को? जैसे तरह से
मैं बिल्कुल आदरणीय मुख्यमंत्री जी से, हम जब भी आएंगे तो हम आदरणीय मुख्यमंत्री जी से बात करेंगे कि इतने बड़े बड़े झाड़ आदर अधिकारियों की सरपरस्ती में यहाँ कट रहे हैं, किसके कहने पे कट रहे हैं।
किस कद्दावर नेता ने जमीन ले ली, कुछ जानकारी?
कद्दावर नेता आपको ही मालूम है, इनसे पूछिए आप किसने लिए। मुझे तो मालूम पड़ा है अभी कि किसी कद्दावर नेता विधानसभा एक का ही है, उसी ने ली है ज़मीन।
मनोज मिश्रा ने निगम से यह निवेदन किया है कि पेड़ों की कटाई रोकी जाए, अन्यथा वो आंदोलन करने को मजबूर हो जाएंगे। इंदौर से mradubhashi pradesh के लिए चंकी बाजपेयी की रिपोर्ट। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। mradubhashi pradesh से जुड़ने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबाना ना भूलें।